Welcome to the selection campus. आज का जो हमारा एडिटोरियल है बच्चों, उसका टाइटल है Rules and rulers. ठीक है, ये किस पर बेस है? जो अभी आप टीवी चैनल्स पे न्यूज़ सुन ही रहे होगे कि हमारा ट्विटर, फेसबुक ये सब बंद होने वाला है। थंबनेल्स वगैरह आपने कई देखे होंगे यूट्यूब चैनल्स पे भी। असली में ये हुआ क्या है, क्यों होने वाला है ये बंद? क्योंकि हमारी जो गवर्नमेंट है, बीजेपी की सरकार है, उन्होंने एक IT के रूल्स बनाए हैं इन कंपनीज़ के लिए कि आप अपना कॉम्प्लेंस ऑफिसर रखो, एक नोडल ऑफिसर रखो, ग्रीवेंस ऑफिसर रखो, ताकि कोई भी कंप्लेंट आए कि ये जो मैटर है ये गलत है, आप उनकी कंप्लेंट सुन सको और ये जल्दी से जल्दी करो। पर इन कंपनीज वालों ने कोई जवाब नहीं दिया है, क्योंकि पेंडेमिक टाइम में बड़ा मुश्किल है ये सब करना। तो इनको एक डेडलाइन भी दी थी कि 25 तक ये सब हो जाना चाहिए, तो इन्होंने फॉलो नहीं की। तो इसी के ऊपर ये एडिटोरियल है कि ये जो गाइडलाइंस, ये रूल्स बनाए हैं, ये सही भी हैं या नहीं, तो उन्हें फॉलो करने चाहिए नहीं। इन्हें हम डिटेल में करेंगे और अच्छे से आपको ये वर्ड्स भी vocab को याद करने हैं, नोट करने हैं साथ के साथ जो मैं बोलता रहूँगा, ये जो ब्लू कलर में है, क्योंकि अक्सर पूछे जाते हैं आपके किसी भी एग्जाम में। करें स्टार्ट। तो बच्चे अगर आप चैनल पर नए हैं तो कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, ताकि आपके पास डेली नोटिफिकेशन आ सके, और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, पर कब? जब आपको ये पूरा एडिटोरियल समझ आ जाए, उससे पहले कोई ज़रूरत नहीं है करने की, शेयर ना लाइक। ठीक है बच्चों, आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, the selection campus ऐप, वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी free of cost May editorial section में जाके। ठीक है, मार्च की भी अप्रैल की भी हम पीडीएफ साथ के साथ डाल देते हैं, और ग्रामर से रिलेटेड कोर्स भी मिल जाएंगे और हमारे सोशल मीडिया लिंक्स भी मिल जाएंगे, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, वहीं ऐप पर। चलिए करें स्टार्ट। चलो तो बच्चों ये एडिटोरियल है आज का, Rules and rulers. क्या कहना चाह रहा है इसमें कि ये जो रूल्स बनाए हैं और rulers रूल कर रहे हैं जो इस सरकार पे, ठीक है, हमारी जो सरकार है उन्हीं को कहते हैं ना rulers, जो राज कर रहे हैं, इन्हीं के ऊपर है। चलो देखते हैं ऑन सोशल मीडिया कर्ब्स, किस पर हो गया ये editorial? On social media curbs. Curbs का मतलब क्या होता है? रिस्ट्रिक्शंस, रिस्ट्रेंट्स, रोक लगाना, लिमिट करना किसी चीज़ को। अब इसको आप नोट कर लो साथ के साथ जो मैं बोलता रहता हूँ, इसमें कोई वर्ड मीनिंग की जरूरत नहीं है पीडीएफ की, आप नोट कर लो। कर्ब का मतलब रिस्ट्रिक्शन, मैं दोनों में बोलता हूँ, सिर्फ हिंदी में अगर मैं बोलूँ तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है बच्चों, आप कोई भी एग्ज़ाम क्रैक नहीं कर पाओगे अगर मैं सिर्फ इसकी हिंदी बोल दूँ तो। रुकावटें, इसका कोई भी बेनिफिट नहीं होगा अगर मैं आपको कुछ फॉलोइंग का मतलब कुछ और बोल दूं, ठीक है, इसका मतलब कुछ नहीं होता। आपको इंग्लिश आनी चाहिए इसके, तभी आप कोई fill in the blank solve कर पाओगे। तभी मैं बोल रहा हूँ कर्ब का मीनिंग क्या है? रिस्ट्रिक्शन, रुकावटें बोलने से आपको ऑप्शन ही नहीं मिलेगा फिल इन the blanks में, रुकावटें कहाँ गया। चलें करें स्टार्ट। सोशल मीडिया पे जो ये रिस्ट्रिक्शन लगा दी गई है, the government must hear out. Hear out का मीनिंग क्या है? लिसन, सुनना। The social media industry को सुनना चाहिए, मस्ट का मतलब कंफर्म, सुनना चाहिए। सोशल मीडिया इंडस्ट्री की जो आवाज़ है उन्हें भी सुनना चाहिए। And shed its arbitrary rule making.
<coughs> सॉरी, एंड शेड, शेड का मतलब क्या होता है? शेड का मतलब गिरना होता है, बाल गिरना, कुछ भी गिर जाना, ठीक है। बट यहाँ शेड का मतलब मेन आपको मैं बताऊंगा, to get rid of which you don't want. जैसे कंपनी है, एम्प्लॉय की जरूरत ही नहीं है, खर्चा नहीं निकल रहा, तो वो शेड कर देगी एम्प्लॉयज को, ठीक है, टू गेट रिड ऑफ। तो उन्हें अपने ये जो एर्बिट्रेरी है ना, एर्बिट्रेरी का मीनिंग हमने कल भी पढ़ा था, रैंडम, विदाउट रीजन, ये जो रूल बनाए हैं उन्होंने, इन्हें छुटकारा पा लेना चाहिए, इन्हें हटा देना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या कह रहे हैं, it does seem that, it does, does मतलब कंफर्मेशन के लिए आता है, it does seem that, पक्का ऐसा लग रहा है कि मोस्ट if not all, ज्यादा मतलब सभी नहीं लेकिन most of global social media giants, global जो पूरे ग्लोबली में गूगल फेसबुक की क्या है, पूरे वर्ल्ड में फैली हुई है कंपनी, ठीक है, मल्टीनेशनल है। सोशल मीडिया जायंट्स, जायंट्स क्या होता है, जायंट का मतलब होता है ह्यूज, मैसिव, जो इंसान जैसा ना लगे, तो इन कंपनीज को भी कह दिया जाता है क्योंकि इतनी अमीर है ये कंपनी, पूछो मत, रिचेस्ट है, ठीक है, इनके जो सीईओ है। नेक्स्ट देखो, ग्लोबल मीडिया जायंट्स हैं जो, it doesn't seem, ऐसा नहीं लग रहा, it does seem, sorry note नहीं है यहाँ पे, डज कंफर्मेशन के लिए आता है, नोट जरूरी नहीं है, कंफर्म करने के लिए भी डज लगता है प्रेजेंट टेंस में। It does seem, तो ये कह रहे हैं ऐसा लगता है कि ये ज़्यादातर जो है, जो मीडिया will miss, जो ज़्यादातर ग्लोबल साइंस मीडिया जायंट्स है, will miss complying with the new IT rules of intermediaries. तो कह रहे हैं will miss, miss करेंगी। कॉम्प्लाइंग विद, कॉम्प्लाइंग विद का मतलब होता है abide by, act in accordance with, मतलब उसके साथ साथ काम करना, मतलब उनके साथ एग्री होके। मिस कर देंगी ये जो न्यू IT rules बनाए गए हैं इंटरमीडियरीज के। अब ये new IT rules of intermediaries, what is the meaning of intermediaries, किसके लिए आए? सरकार के लिए नहीं आया, IT rules of सरकार नहीं है, ये IT rules of companies हैं। इंटरमीडियरी उस मीडिएटर को कहते हैं। मीडिएटर का मतलब क्या होता है? ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो बीच में पड़कर, मीडिएटर मतलब बीच में, बीच में पड़कर लोगों का क्या करवाती है, कम्युनिकेट करवाती है। हम आपस में एक दूसरे से अब देखो कम्युनिकेट कर पा रहे हैं ना, दूर रहकर भी, तो ये इंटरमीडियरीज हैं, ये किसके कारण हो पा रहा है? यूट्यूब के कारण हो पा रहा है, फेसबुक के कारण हो पा रहा है, तो इन्हें कह दिया इंटरमीडियरीज इन कंपनीज को, ठीक है। Which come into effect today, जो आज, which come into effect today, आज में ये होने वाला था। कम इनटू इफेक्ट का मतलब come into force, start to apply, जो आज होना है, ठीक है। It would be, IT rules आज इन पे लागू होने, ना माने तो बंद हो सकता है, पर होगा नहीं मुझे ऐसा लग रहा है। It would be unfortunate, it would be unfortunate, unfortunate को अनलक्की, रिग्रेटेबल, सही नहीं है, not pleasant. If this non compliance were to trigger a further warning, पर अगर इस नॉन कॉम्प्लियंस ने, नॉन कॉम्प्लियंस का मतलब ना मानना, Not agree, not act in accordance with someone wish. तो कह रहे हैं कि अगर नहीं मानते, अगर ये नॉन कॉम्प्लियंस हुआ, अगर ये कंपनीज नहीं मानती, if this non compliance were to, ये बड़ा ही अनफॉर्चुनेट होगा, ये होगी सेकंड कंडीशन। वुड लगा दिया रिजल्ट के लिए और इफ के साथ वर जरूर लगेगा, चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो। अगर ये non compliance were to trigger a further worsening of the already poor relationship, अगर ये नॉन कॉम्प्लियंस के लिए जो वर्ब आई है, वर वाज क्यों नहीं आई, क्योंकि ये कंडीशनल सेंटेंस है, इमेजिनेशन है। अगर ये नॉन कॉम्प्लियंस ट्रिगर कर देता है, ठीक है, बड़ा अनफॉर्चुनेट होगा अगर ये नॉन कॉम्प्लियंस फिर से ट्रिगर कर दे। ट्रिगर का मतलब है किसी चीज का कारण बनना, ठीक है, ट्रिगर का मतलब हो सकता है आपका जो चीज होगी किसी के कारण से, cause certain to happen, cause to happen, कारण बनना किसी के होने का। अगर ये नॉन कॉम्प्लियंस क्या कर देता है, a further worsening of the already poor relationship between some social media players and the government. कह रहे हैं बड़ा अनफॉर्चुनेट होगा अगर ये ना मानना ट्रिगर कर देगा। क्या ट्रिगर कर देगा, दोबारा से और ज़्यादा रिलेशनशिप खराब हो जाएगी, फर्दर वॉर्सनिंग। फर्दर यहाँ पे एडजेक्टिव है, फर्दर का मतलब मोर, एडिशनल, पहले ही खराब चल रही है और ज़्यादा खराब हो जाएगी। पहले क्यों खराब चल रही है, कल भी हमने पढ़ा है ना, व्हाट्सएप वाला इनकी सुनता ना ट्विटर वाला। ट्विटर वाला कहता है कि टैग लगा देता है इनके जो, जो ये करते हैं वहाँ पर। अगर आपने कल का आर्टिकल पढ़ा होगा, इन्होंने कांग्रेस की एक फ़ोटो डाली कि ऐसे ऐसे टूल किट बना रही है, इन्होंने टैग बना दिया कि ये तो मैनिपुलेटेड मीडिया है। चलिए, the new rules were introduced in February, were plus V three मतलब पास्ट की बात होगी। फरवरी में ये न्यू रूल्स आए हैं, ठीक है, इंट्रोड्यूस किए गए फरवरी में, और डेडलाइन दे दी 25 मई की। Among other things they require the bigger, क्या कह रहे हैं, just a second, among other things they require, अब ये they require कौन है ढंग से समझना, दे आया है गवर्नमेंट के लिए, the new rules का मतलब गवर्नमेंट के लिए, सॉरी रूल्स के लिए। The new rules were introduce in February, among other things ये जो रूल्स हैं they require the bigger social media platforms, मतलब ये जो रूल्स हैं इनमें क्या लिखा हुआ है, क्या रिक्वायरमेंट है, इनमें रिक्वायरमेंट है कि ये जो बिगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है ना, ट्विटर फेसबुक वगैरह, अब ये बिगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के बाद आप यहाँ पढ़ो, ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है इतनी विच के बाद यहाँ पढ़ लो सीधा, यहीं आएगी इसकी verb. They require the bigger social media platforms to V one, require के बाद ऑब्जेक्ट लगा के टू we one आती है, they require someone to V one, they require the bigger social media platforms to adhere to a vastly tighter set of rules. क्या जरूरत है, ये रूल्स हैं, क्या रिक्वायरमेंट है इनकी कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को फॉलो करना होगा, अडहेयर टू का मतलब फॉलो करना होगा, to a vastly tighter set of rules, vastly adverb, tighter adjective, set of rules noun. Vastly का मतलब बहुत ज्यादा एक्सट्रीम, वेरी मच ज़्यादा ही टाइटर, बहुत ज़्यादा टाइट रूल्स बना रखे हैं, स्ट्रिक्ट रूल बना रखे हैं, ठीक है, जो रूल्स बनाए हैं विद इन थ्री मंथ्स, तीन मंथ के अंदर अंदर इनको फॉलो करना होगा, ठीक है। अब पढ़ लो, they require the bigger social media platform, ये extra information social media platforms के बारे में है, which the rules refer to as significant social media intermediate. जो ये रूल्स हैं ये किससे रिलेटेड हैं, विच, ये टू विच से पहले भी आ सकता है बाद में भी, to which the rules refer, किसको रेफर करते हैं, किससे रिलेटेड हैं, जो सिग्निफिकेंट सोशल मीडिया इंटरमीडिएट है। सिग्निफिकेंट मतलब बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये कंपनीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़ी बड़ी है ना, इंटरमीडियरीज हैं ये, इनके लिए हैं ये, ये जो सोशल मीडिया, ये जो रूल्स हैं, require the bigger social media, कौन से bigger social media platforms, which the rule, जिनको ये रूल रेफर करते हैं, ठीक है, which the rules refer to, जिनको भी ये रूल्स रेफर किए गए, जो to a significant social media, जो ये सिग्निफिकेंट सोशल मीडिया इंटरमीडियरीज हैं। आप ये पढ़ो सिर्फ, among other things they require the bigger social media platforms to adhere to a vastly tighter set of rule within three months, जो कि एंड हो गया 25 मई को, आज तो 26 है। They require these platforms to appoint, ये जो रूल्स हैं इनकी क्या रिक्वायरमेंट है these platforms के लिए कि ये अपॉइंट करें chief compliance officer, CCO, chief compliance मतलब जो मानता हो, इन ऑर्डर टू, किस लिए, in order to why make sure the rules are followed, जो ऑफिसर ये देखता रहे बैठ के कि रूल फॉलो किए जाते हैं। एक नोडल ऑफिसर चाहिए इनको to coordinate with the law enforcement agency. Nodal officer वो होता है जो कोई भी गलत चीज हो रही हो सारा रिकॉर्ड रखता है कंपनी का, ठीक है। विसल ब्लोअर्स जो भी होते हैं, जो कंपनी में कुछ गलत ना हो रहा हो, इनको इन्फॉर्मेशन देते हैं, रिकॉर्ड लेते हैं। तो ये कह रहे हैं जो कोऑर्डिनेट करे पुलिस वगैरह से, सीबीआई वगैरह से। एंड एक ग्रीवियंस ऑफिसर, कंप्लेंट सुनने वाला ऑफिसर रखो अपनी कंपनी में। ये पेंडेमिक के टाइम इतनी सारी चीज़ें इनको मानने को कह दी है। अनदर रूल, नेक्स्ट क्या कह रहे हैं, another rule requires messaging platform such as WhatsApp to trace problematic message. एक रूल और सुन लो, इसकी क्या रिक्वायरमेंट है बेचारे इस रूल की। जो हमारा मैसेजिंग प्लेटफॉर्म्स हैं व्हाट्सएप जैसे, इनको कहा गया है ट्रेस करो, ट्रेस मतलब डिस्कवर करो, ठीक है, फाइंड करो problematic message to its originators, कि भैया आप कहाँ से आया ये कोई मैसेज जो प्रॉब्लमेटिक है, जो देश के लिए खतरा बन सकता है, ये कहाँ से आया है, इसका ओरिजिन पता करो। तो ये सारी चीज़ें, ठीक है, ये जो रूल्स हैं रिक्वायर करता है मैसेज रेजिंग, तो ये जो चीज़ें हैं रेज उठाती हैं, लिफ्ट करती हैं अनईजी क्वेश्चन, अनईजी मतलब बड़ा परेशान, वरीड, ठीक है, जो परेशान कर दे, अनकंफर्टेबल कर दे, ऐसा question about how services that are end to end encrypted can adhere to this. कह रहे हैं कैसे जो सर्विसेज हैं, आर इसी के लिए आया है, जो एंड टू एंड इनक्रिप्टेड है, कैसे फॉलो कर सकती हैं, अडहेयर कर सकती हैं, मान सकती हैं इन रूल्स को। एंड टू एंड इनक्रिप्टेड आपने व्हाट्सएप पे हमेशा लिखा होगा कि आपका जब भी मैसेज करते हो एंड टू एंड इनक्रिप्टेड का मतलब है कि आपकी चैट जो है कोई नहीं पढ़ सकता, ठीक है, हम भी नहीं पढ़ सकते, ये यूँ बोलते हैं व्हाट्सएप वाले, सेव है, किसी को नहीं दे सकते। तो कह रहे हैं तो क्वेश्चन उठाता है इस चीज़ पे कि कैसे एक जो सर्विस है जो एंड टू एंड इनक्रिप्टेड है, कैसे किसी का मैसेज का ओरिजिन कहाँ से हुआ है, किसने भेजा है, कैसे बता सकती है। ये तो इनके खिलाफ है, रूल्स की, कंपनी के खिलाफ ही है बिल्कुल ही। There are indeed, Indeed का मतलब in really many problems with the new rules, दरअसल बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स है रियली में। Not the least of which is the manner in which they were introduce. क्या कह दिया इन्होंने? Not the least of which is the manner in which they were introduced without much public consultation. कह रहे हैं बहुत सी प्रॉब्लम है, उनमें से एक, not the least of which का मतलब होता है उनमें से एक, वन ऑफ। जैसे कोई एग्जाम्पल ले लें हम इसका, जैसे मैं बोलूँ Simran has many qualities, not the least of which is his moral behaviour, एक उसका मॉरल बिहेवियर। कह रहे हैं कई प्रॉब्लम्स हैं इसमें, उनमें से एक तो है वो तरीका जिनमें ये रूल इंट्रोड्यूस किए गए हैं बिना पब्लिक कंसल्टेशन के भी। हमारा तो कंसल्टेशन ले लो, लोगों का डिबेट तो करवाओ। There has also been criticism, condemnation, criticism का मतलब और भी ज़्यादा क्रिटिसिज्म रहा है about bringing in. Bring in का मतलब क्या होता है? इंट्रोड्यूस ए न्यू लॉ कह सकते हैं ब्रिंग इन का मतलब। कह रहे हैं और भी ज़्यादा क्या रहा है इसका, there has been a criticism, criticism रहा है अबाउट ब्रिंगिंग इन, क्या ये इंट्रोड्यूस करने में plethora of new rules that ought to be normal normally triggered only via legislative action. ठीक है, तो कह रहे हैं क्रिटिसिज्म रहा है इन रूल्स को इंट्रोड्यूस करने में, जो प्लेथोरा ऑफ न्यू रूल्स हैं, प्लेथोरा का मतलब होता है एक्सेस, अबेंडेंस, बहुत ज़्यादा रूल्स हैं ये, और जिनको ये रूल्स के लिए आया that ought to be normally triggered. Triggered का मतलब क्या होता है? ट्रिगर्ड का मतलब वही है होना, कोज्ड बाय पर्टिकुलर एक्शन, मतलब किसी कारण होना, जो सिर्फ एक लेजिस्लेटिव एक्शन के द्वारा ही क्या ट्रिगर होने चाहिए। लेजिस्लेटिव एक्शन लिया जाएगा, अब तो ओट टू बी ऐसे रूल बना दिए जो लेजिस्लेटिव एक्शन लॉ बनाया है, इन पे लॉ बना दिए कि आपको इसी तरीके से फॉलो करने हैं। कोस्ट बाय किस तरह ये ट्रिगर्ड होंगे, जैसे आपको यूं बताओ, ये पैसिव है, इसे एक्टिव बना लो, legislative action triggered this rules, legislative action triggered this rules, तो रूल्स आगे आ गया, पैसिव बन गया, rules ought to be triggered by legislative action. ठीक है, तो ये लेजिस्लेटिव एक्शन ने ट्रिगर करने हैं ये रूल्स जो होने चाहिए कि आप पे एक्शन लिया जाएगा, कानून बना दिया, लॉ बना दिया, इसी के द्वारा ये रूल्स फॉलो किए जाने चाहिए। तो ये रूल्स बना दिए इन्होंने, तो ये कह रहे हैं एक्सेस है बहुत ज़्यादा।
But non compliance can only make things worse. But अगर आपने नहीं माना इससे और ज़्यादा चीज़ें ख़राब हो सकती हैं। नॉन कॉम्प्लियंस का मतलब आज मैं सिनोनिम बताता हूँ, इनओबीडियंस मान लो, not in act accordance with someone's wish, inobedience. Especially in a situation in which the relationship between some platforms such as Twitter and the government seems to have broken down. कह रहे हैं उस सिचुएशन में जब रिलेशनशिप है किसके बीच में, सम प्लेटफॉर्म्स, कल ही लड़ाई हुई थी ट्विटर और गवर्नमेंट की, जब टैग लगा दिए थे इन्होंने संबित पात्रा और की पोस्ट पे कि भाई मैनिपुलेटेड मीडिया है, तो सम प्लेटफॉर्म्स जो हैं ट्विटर और गवर्नमेंट्स, तो कह रहे हैं इन विच द रिलेशनशिप, किसके बीच की रिलेशनशिप, प्लेटफॉर्म्स की, ट्विटर और गवर्नमेंट, सीम्स, ये सीम्स किसके लिए है, रिलेशनशिप के लिए, ये सारा प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। तो कह रहे हैं उस सिचुएशन में बड़ा ही खराब हो जाएगा और ज़्यादा चीज़ें खराब हो जाती हैं जब रिलेशनशिप जो है इनके बीच में seems to have broken down, ऐसा लग रहा है कि जो इनके बीच में रिलेशनशिप है और ब्रोकन डाउन हो चुकी है, ठीक है। सीम्स के बाद परफेक्ट इन्फिनिटिव हो गया है, लगता आपको अभी है पर ये इसके मुकाबले में हो गया है, टू हैव ब्रोकन डाउन हो गया है मतलब कंप्लीट है। ब्रोकन डाउन का मतलब ज़्यादातर ये व्हीकल्स वगैरह के लिए आता है जो वर्क नहीं करते, बैड कंडीशन में है, जो उनके रिलेशनशिप है बड़े ही बैड कंडीशन में, ठीक है, to be in a bad condition, does not work. The latest stand off, stand off का मतलब ज़्यादातर हमने वर्ड चाइना और इंडिया के बारे में सुना था, बॉर्डर स्टैंड ऑफ का मतलब डेडलॉक की कंडीशन, कोई भी एक दूसरे की नहीं सुन रहा, do not agree with each other, deadlock, impasse की condition, I M P A double S E, impasse, ठीक है। जो ये कह रहे हैं लेटेस्ट स्टैंड ऑफ हुआ है बिटवीन देम ओवर ट्विटर, किसके बीच में, किसके, किस कारण से स्टैंड ऑफ हुआ है इन दोनों के बीच में, ट्विटर ने क्या कर दिया, over Twitter tagging certain post by BJP spokesperson as manipulated media. Twitter ने क्या कर दिया, ट्विटर का टैग करना सर्टेन पोस्ट, कुछ पोस्ट को जो बीजेपी स्पोक्स पर्सन ने डाली थी और उनको क्या टैग दे दिया, मैनिपुलेटेड मीडिया टैग लगा दिया। संबित पात्रा जी की फोटो डाली थी कांग्रेस की उन्होंने, ये काम हो गया। हैज, अब ये हैज किसके लिए आया ऊपर पढ़ लेते हैं, the latest stand off has, बाकी ये सब प्रीपोजिशंस के बाद है, फालतू की इंफॉर्मेशन है, extra info. Latest stand off has, जो ये लेटेस्ट स्टैंड ऑफ हुआ है, डेडलॉक की कंडीशन हुई है जिसमें कोई भी आगे नहीं बढ़ पा रहा, हैज इवन रिजल्टेड, इसने तो ऐसा रिजल्ट दे दिया था, इवन रिजल्टेड किस चीज में ये कन्वर्ट हो गया, Delhi police visiting the company's office, Delhi police को विजिट करना पड़ा कंपनीज के ऑफिस में, दिल्ली पुलिस विजिटिंग, ठीक है, दिल्ली पुलिस का विजिट करना, ठीक है, ये, ये क्या माना जाएगा, या जेरंड माना जाएगा, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, और दिल्ली पुलिस यहाँ पे एडजेक्टिव का काम करेगा, पोस्ट वैसे लगाया नहीं है कहीं क्योंकि लगाते नहीं है, ठीक है। तो दिल्ली पुलिस का विजिट करना the companies office, ये दिल्ली पुलिस ने छापा मार दिया था ट्विटर की, भाई तुम मैनिपुलेटेड मीडिया दिखा रहे हो, हमें सबूत तो दो, तुमने किससे पूछ के मैनिपुलेटेड मीडिया लिख दिया और तुम्हारे पास ऐसे सबूत कैसे आ गए कि ये तो गलत गलत फोटो है, बिल्कुल भी बनाई गई है अपनी तरफ से, हमारे पास तो है नहीं। तो ये भी एक सही बात है, ट्विटर ने मैनिपुलेटेड मीडिया लिख दिया उस फोटो पे, दिखाओ तो सही कहाँ पर है तुम्हारे पास, प्रूफ दे दो कि मैनिपुलेटेड मीडिया क्यों लिखा है तुमने, कि वो डिजिटल कॉपी है भी, ये नकली है, तुम्हारे पास कैसे आई। ये भी ठीक बात थी, ट्विटर ने अपने आप ही ले लिया संज्ञान और लिख दिया, वो तो बाद में पता लगेगा। चलो सेपरेटली इससे अलग बात करें, the government has been fighting WhatsApp over its new privacy policy, privacy rules. इससे अलग क्या हो रहा है, गवर्नमेंट फाइट कर रही है व्हाट्सएप के साथ, इसके जो नए प्राइवेसी रूल्स आ रहे हैं। प्राइवेसी रूल्स में क्या कह रहे हैं व्हाट्सएप कि भाई फॉलो कर लो ये प्राइवेसी रूल, नहीं तो व्हाट्सएप डिलीट कर दो। क्या है ये प्राइवेसी रूल्स, जिसमें साफ साफ कहा गया अब आपके व्हाट्सएप पे ऐड चलेंगी और आप अगर किसी से कहते हो मुझे मोबाइल खरीदना है व्हाट्सएप पे, तो आपकी वो वो जो चैट है उससे पता लगा के हम ऐड फेसबुक पे दिखा सकते हैं। तो ये प्राइवेसी रूल्स हैं, ठीक है। इस पर भी हमने वीडियो बनाई थी व्हाट्सएप के ऊपर। Whatever the back story, back story कुछ भी हो, लड़ाई कुछ भी चल रही हो, आगे की बात करते हैं जो आपको आगे ले जाए वो बैक स्टोरी होती है। It is important that social media companies fight the new rules in a court of law. ये इंपॉर्टेंट है कि सोशल मीडिया की ये जो कंपनीज हैं ये फाइट करें, फाइट करें, ठीक है। किसके साथ फाइट करें? न्यू रूल्स के साथ, जो कोर्ट ऑफ लॉ है कि भाई अपने कानून के सहायता लें और अपना लड़ाई करें, ठीक नहीं है। If they find them to be problematic, अगर वो इनको बड़ा उनको इनमें प्रॉब्लम्स लगती है तो इन फालतू के रूल्स में, ठीक है, तो अगर करें भाई अपना फाइट। द अदर ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन क्या है? That of engaging with the government. जो दूसरा ऑप्शन है डेट ऑफ मतलब कंपनीज का इंगेज करना गवर्नमेंट के साथ। अब इंगेज का मतलब होता है फाइट करना भी होता है, इंगेज का उम्मीद का मतलब इन्वॉल्व होना, जैसे एक टीचर को इंगेज रहना चाहिए स्टूडेंट्स के साथ, इन्वॉल्व कि मतलब वो पूरा सही ढंग से पढ़ते रहें, तो यहाँ पे इन्वॉल्व मिला। फाइट तो हमने ऊपर बताई थी कोर्ट के साथ, दोबारा फाइट थोड़ा बोलोगे। तो या तो फिर दूसरा ऑप्शन है इंगेज करें, इन्वॉल्व हों, एग्री हों, थोड़ा गवर्नमेंट की बात माने, डील करें। बट ये जो अब ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन थी डेट ऑफ, पर द अदर ऑप्शन के लिए आया may. The other option may not work in these strained times. ये जो स्ट्रेन टाइम चल रहा है, स्ट्रेन का मतलब क्या होता है? तनाव भरा, प्रॉब्लम्स, इकोनॉमी की बुरी हालत, इकोनॉमिक स्लो डाउन चल रहा है, ये वर्क नहीं करेगा। भाई कैसे मान लें सारे के सारे रूल्स, इकोनॉमी की बुरी हालत है, कोरोना चल रहा है, कैसे ये ऑफिसर्स वगैरह लगा दे, तो ये नहीं हो सकता, ठीक है, थोड़ा एग्री नहीं हो सकते। बट अब देखो ये इसी का मतलब बार बार फाइट थोड़ा करते रहेंगे, ये भी फाइट ये भी फाइट, बट क्यों लगाया है कि भाई इंगेज होना चाहिए, ठीक है, दूसरा ऑप्शन ये है, पर ये ऑप्शन काम नहीं कर सकता, ठीक है, तभी क्या लगाया बट, बट स्टोन वॉलिंग, On the question of compliance, मतलब मान लिया काम नहीं कर सकता, बट स्टोन वॉलिंग भी मत करो। On the question of compliance, company के लिए बोल दिया। क्वेश्चन ऑफ कॉम्प्लियंस, कॉम्प्लियंस का मतलब फॉलो करना, ओबीडियंस मानो। स्टोन वॉलिंग का मतलब क्या होता है? Stonewalling, what is the meaning of stonewalling? Stonewalling एक कहते हैं डिस्कशन को रोक देना। भाई क्या करके डिस्कशन, भाई हम आंसर ही ना देना, बीइंग इवेसिव कह सकते हो, इवेसिव बचना, evasive, E V A S I V E. तो ये कह रहे हैं साफ साफ stonewalling to stop discussion by refusing to answer questions, ठीक है, कि भाई आप बचते रह रहे हो बार बार, पर स्टोन वॉलिंग करना इन क्वेश्चंस पे कॉम्प्लियंस की कब फॉलो कर रहा है ये भी जस्टिफाई नहीं है, can never be justify, इसे जस्टिफाई नहीं किया जा सकता, ठीक है, बचना इन क्वेश्चन से, जवाब ही ना देना गवर्नमेंट को। भले ही even if it is to be assume, कि ये एज्यूम कर लिया जाए कि that the US government has their back, कि US government has their back मतलब उनका सपोर्ट यूएस गवर्नमेंट करेगी, क्योंकि ये यूएस की तो कंपनी है सारी की सारी, ठीक है, ट्विटर है, फेसबुक है, व्हाट्सएप है। भाई ऐसा नहीं कि आप किसी भी देश की सरकार में बिजनेस कर रहे हो और उनकी मानो ही ना, चाहे आपकी अपने देश की गवर्नमेंट भी क्यों ना सपोर्ट कर रही हो, ठीक है, ये जस्टिफाई नहीं किया जा सकता, स्टोन वॉलिंग करो। फेसबुक ऑन इट्स पार्ट, क्या कह रहे हैं, Facebook on its part, Facebook की बात करें, has made all the right noises. Facebook तो कर चुकी है भाई, क्या कर चुकी है, has made all the right noises. क्या मतलब होता है, मतलब इसका मतलब यूं होता है कि आप लगभग उनके थोड़ा इंथ्यूजियाज्म दिखाया आपने, कंसर्न दिखाया है। क्यों, क्यों दिखाया है? क्योंकि आप सही में चाहते नहीं हो, बस आपको करना पड़ेगा, रूल्स वगैरह हैं। तो showing concern because they ought to be rather than really wants to be. तो मतलब इसे यूं कह सकते हैं कि उन्होंने थोड़ा बहुत कंसर्न दिखाया, मान चुके हैं इनकी बात Facebook. It has said that it aims to comply with the new rule. It Facebook के लिए आ गया, क्या कह रहे हैं, it has said, क्या कह चुके हैं, that it Facebook के लिए, it aims to comply with the new rules. New rules क्या कह रहे हैं, ये जो एम्स हैं, in it aims to be, it aims to comply with the, aims के साथ वैसे तो आता है सीधा ही ऑब्जेक्ट, गलत थोड़ा बना रखा है इन्होंने, एम्स के बाद एट आती है पोजीशन, चलो कर लेंगे, कंप्लाइंग विद आना चाहिए, थोड़ा हो सकता है गलत। It aims to comply with the new rules but also needs to engage with the government. तो कह रहे हैं it aims to comply with, comply with का मतलब मानना, वो मतलब उनका एम यही, अपना एम बता चुके हैं कि ये मोटिव यही है हमारा, मान लेंगे इन रूल्स को, बट ऑल्सो नीड्स, पर उनको ज़रूरत है to engage with the government on a few issues, पर वो चाहते हैं कि गवर्नमेंट के साथ इन्वॉल्व होना फ्यू इशू पे, कि गवर्नमेंट उनसे एग्री हो, थोड़े बहुत इशू चल रहे हैं, अभी टाइम नहीं है हमारे पास, कुछ ऐसा कह रहे हैं, ठीक है, मान लेंगे, हमारा एम यही है। What is important is that the genuine concern of social media companies are taken on aboard. जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जेन्युइन कंसर्न है ना, जो रियल जो चिंताएं हैं सोशल मीडिया कंपनीज की, are taken on aboard. Taken on aboard का मतलब एक्सेप्ट कर ली जाए, ठीक है, उनके सजेशंस।
Apart from issues, apart from का मतलब इसके अलावा, in addition to, besides, except भी मतलब होता है कई बार, पर यहाँ बिसाइड्स है, को छोड़कर भी होता है, के साथ भी होता है। इन इश्यूज के साथ साथ ये जो रूल्स के लिए इशू बनाएंगे, there have been problems about creating condition for compliance during the pandemic. तो ये क्या कह दिया इन्होंने, कह रहे हैं इन रूल्स के साथ साथ देयर हैव बीन प्रॉब्लम्स, ये प्रॉब्लम्स रही हैं क्या, अब ये कंडीशन क्रिएट करना कि इसी ऑफिसर को रखना है, नोवल ऑफिसर को, नोडल ऑफिसर, ग्रीवेंस ऑफिसर को कॉम्प्लियंस करने के लिए, मानने के लिए इस पेंडेमिक के दौरान, तो ये प्रॉब्लम्स है। जैसे कि रिपोर्ट किया गया by the reported by the Hindu, जैसा कि रिपोर्ट किया गया है the Hindu newspaper की बात कर दी, five industry bodies, five industry bodies including कौन कौन सी, इंक्लूडिंग प्रीपोजिशन होता है सी आई आई, ये कौन है सी आई आई, इसकी फुल फॉर्म आप चेक कर सकते हो, वैसे मुझे पता ही है थोड़ी, कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री बोलते हैं इसे। एफ आई सी सी आई ये क्या है, फेडरेशन ऑफ इंडियन, यूं कह सकते हैं federation of Indian chambers of commerce industry, ठीक है, बिजनेस से रिलेटेड कंपनी है। And the US India business council have sought, क्या कह रहे हैं, रिपोर्ट किया गया जैसे कि हिंदू, ये जो प्रॉब्लम हो रही है ना क्रिएट करने में, तो इन इन कंपनीज जो भी हैं ये ऑर्गेनाइजेशन, इन्होंने क्या किया, ऑर्गेनाइजेशन है बेसिकली ये हैव सोट, हैव सोट का मतलब क्या होता है, हैव सोट का मतलब सीक की थर्ड फॉर्म है, सीक का मतलब ट्राई टू गेट समथिंग। उन्होंने क्या चाहा है कि एक्सटेंशन मिल जाए उन्हें छः से बारह मंथ का फॉर कॉम्प्लियंस, मतलब उन्हें लगभग एक साल का ये मानने के लिए, रूल्स फॉलो करने के लिए एक्सटेंशन मिल जाए, क्योंकि अभी पेंडेमिक चल रहा है। तो this is an opportunity for the government, ये एक अपॉर्चुनिटी है गवर्नमेंट्स के लिए to hear out the industry, कि इंडस्ट्री की सुने वो, to hear out the industry, listen करें उनकी बातों को ध्यान से। एंड ऑल्सो शेड, शेड का मतलब छुटकारा पाएं, गेट रिड ऑफ, छोड़ दें it high ended way of the rule making, high ended का जो तरीका है इनका रूल बनाने का, इन्हें छोड़ दे। हाई एंडेड का मीनिंग क्या होता है, हाई एंडेड का सिंपल मीनिंग होता है कि भाई आप यूं समझ लो जो इंपेरियलिज्म दिखा रहे हो, बड़ा इंपेरियलिज्म का मतलब क्या, हाई एंडेड यूजिंग पावर और अथॉरिटी, बड़ी ज़्यादा पावर और अथॉरिटी यूज़ कर रहे हो without considering the feelings of others, लोग क्या चाहते हैं उसने अपना मतलब स्ट्रिक्ट रूल्स दिखा रहे हो आप, ठीक है। ये था आज का एडिटोरियल बच्चों, आई होप आपको समझ आई होगी। एक एक लाइन वीडियो को शेयर कर सकते हैं। Thank you.